हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? ये देखिए, मैं ये डिज़ाइन बना रही हूँ। ये आप लेडीज़ जेंट्स किसी भी स्वेटर में डाल सकते हैं। मैं चार पाँच साल के बच्चे का स्वेटर में बना रही हूँ।
आगे मैं यहाँ जिप लगाऊंगी। इसके लिए मैंने ये बेबी वूल ली है, प्योर वूल है, तो ये पतली थी तो मैंने इसको डबल कर लिया है ताकि ये थोड़ा मोटा आ जाए। और इस पर ये
ये केबल वाला डिज़ाइन मोटी वूल से ज़्यादा खिलता है।
मैंने इसको ऐसे डबल कर लिया है। ये फ्रंट साइड है। फ्रंट साइड में मैंने यहाँ पर 45 फंदे प्लस 10 फंदे आगे पट्टी के 55 फंदे डाले हैं। और ये मैंने ऐसे केबल बनाई है। ये चोटी वाली केबल है, जैसे चोटी बनती है वैसे ये केबल है। और बीच में ये चार फंदों की केबल है। उसके साथ हम ये पहले ऐसे बाहर की तरफ निकालते गए हैं, फिर हमने अंदर कर दिए हैं, तो ऐसे ये बनेगा डिज़ाइन। दो से थोड़ा सा ऊपर है, ये बॉर्डर बनाया है। अब मैं आपको डिज़ाइन बताने जा रही हूँ कैसे बनाना है। ये मैंने इसके ऊपर सात नंबर की सिलाइयाँ लगाई हैं। अब मैंने ये पट्टी जो है, ये फ्रंट साइड है, फ्रंट साइड की पट्टी इस साइड रखी है, तो ये इसकी इस साइड रखेंगे। ये लेफ़्ट साइड है तो ये राइट साइड रखेंगे। तो मैं पहले
पट्टी के टेन फंदे बुनूंगी। आइए स्टार्ट करते हैं।
उसके बाद फर्स्ट फंदा ऐसे उतारेंगे, फिर ये, ये दो उल्टे और दो सीधे।
ये डिज़ाइन को ध्यान से एंड तक ज़रूर देखें। अगर आपको पसंद आए तो लाइक शेयर ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।
ये मैंने टेन फंदे पट्टी के बुन लिए हैं, two four six eight ten, ten बुन लिए हैं। अब मैं ये आपको बताऊंगी। ये मैंने इधर से टू फंदे इसके साथ उल्टे रखे हैं, तो उल्टे ही हैं। अब एक सीधा है, एक सीधा ऐसे उतारेंगे, फिर उसके बाद दो फंदे और उल्टे बुनेंगे। ये दो फंदे ऐसे, इसमें दो फंदे ऐसे उल्टे हैं केबल के साथ। अब ये बारह फंदे हम सीधे सीधे बुनेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, बारह फंदे सीधे, ये केबल वाले बारह फंदे हैं। फिर दो फंदे उल्टे, फिर एक हमने ऐसे ही उतारा है। इसके बाद ये दो फंदे उल्टे, फिर एक हमने ऐसे ही उतारा है, सीधी सिलाई में ऐसे ही उतरेगा। ये एक सीधा हमने बारह फंदे के बाद दो उल्टे और एक सीधा, ये बारह फंदे, दो उल्टे और एक सीधा। फिर उसके बाद मैंने नाइन फंदे उल्टे डाले हैं, ये नाइन फंदे ये हम उल्टे डालेंगे। ये टू हो गए, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे उल्टे कर लिए के चार फंदे सीधे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार। चार फंदे सीधे।
इधर से भी नौ फंदे छोड़ने हैं, मैंने एक्स्ट्रा इसलिए रखे हैं, ये फ्रंट साइड है तो इधर से आर्म होल की कटिंग होनी है, इसलिए इधर से एक्स्ट्रा रखे हैं।
ये चार फंदे हमने सीधे बुन लिए। उसके बाद फिर ये जितने भी हैं फंदे उल्टे बुन देंगे। या मैं एक ऐसे बढ़ा रही हूँ, ये मैं सारे फंदे जो हैं उल्टे बुन लूँगी। ये फिफ्टी फाइव हैं तो दो फंदे बढ़ा के फिफ्टी सेवन हो जाएंगे। या मैं दो के पहले एक और यहाँ बढ़ा दूँगी, ऐसे एक का दो कर लेंगे। ये फंदा लास्ट वाला भी इसको भी बुन लेंगे।
स्टार्टिंग फंदा मैं ऐसे ही उतारती हूँ, इससे ऐसे फिनिशिंग आ जाती है।
ये उल्टी साइड से ये उल्टे फंदे जो हैं ये बुनेंगे उल्टी सिलाई में। जो ये बीच में डिजाइन है इनको उल्टा ही बुनेंगे। ये हमारे उल्टे जो हैं इस सीधी सिलाई में उल्टे आ रहे हैं, उसको हम यहाँ इधर सीधा बुनेंगे। फंदे सोलह बचे हैं तो ये मैंने सोलह सीधे बुन लिए। ये चार फंदे जो ये बीच वाली केबल है बड़ी वाली, उसके चार फंदे हम उल्टे बुनेंगे। तीन, चार, चार के बाद फिर हम ये नौ फंदे उल्टे, जो हमने ये नौ फंदे उल्टे बनाए हैं ये बनाएंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। उल्टी सिलाई में हम इसको सीधा बुनेंगे। ये नौ फंदे बुन लिए। ये जो हमने ऐसे उतारा था ये उल्टा नज़र आ रहा है, इसको हम उल्टा बुनेंगे। ये दो फंदे जो हमने उल्टे रखे थे उसको दो फंदों को सीधा बुनेंगे। फिर ये बारह फंदों की जो ये चुटिया वाली केबल है इसको हम उल्टी साइड में उल्टा बुनेंगे।
एक, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये बारह। फंदा ये उल्टा नज़र आ रहा है, इसको हम उल्टा बुन लेंगे। फिर उसके बाद ये हमारी पट्टी के दस फंदे हैं, उसको जैसे हम बुन रहे हैं, पट्टी बना रहे हैं, वैसे पट्टी बनाएंगे। मैं दो उल्टे दो सीधे की पट्टी बना रही हूँ। अब हम सीधी सिलाई थर्ड सिलाई में आ गए, तो इसमें अब पहला फंदा ऐसे उतारूंगी, फिर उसके बाद दो फंदे हैं उल्टे के, फिर पट्टी वाले फंदे हम दस फंदे बुनेंगे। दो, चार, छः, आठ, दस, दस फंदे बुन लिए। फंदा ऐसे ही उतार रहे हैं, ऐसे ही उतारेंगे। फिर दो फंदे उल्टे, फिर ये हम बारह फंदे की केबल बना रहे हैं, तो चार फंदे जो हैं ऐसे बुन लेंगे। बाकी ये हमारे आठ फंदे बचे, चार चार आठ, तो इस
इसको हम ट्विस्ट करेंगे।
चार फंदे हैं, इनको हम दूसरी सिलाई पे निकाल लेंगे और ये चार फंदे बुन लेंगे। एक, दो, तीन, चार। अब जो इधर बैक में किए हैं इसको भी ये वाली सिलाई पे ले जाएंगे और फिर अब इनको बुन लेंगे। दो, तीन, ये चार, चारों बुन लिए, तो ये ऐसे केबल आ गई। अब ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे। इसके बाद ये फंदा हमने ऐसे उतारा है, इसको ऐसे उतारेंगे। जो उल्टे फंदे बुन रहे हैं उसको उल्टा बुनेंगे।
ये नौ उल्टे फंदे हैं, उसमें से हम आठ बुनेंगे, एक फंदा नहीं बुनेंगे।
ये चार फंदे की केबल बनेगी। ये एक फंदा जो है इसको उल्टा नहीं बुनेंगे। ये हमने दो फंदे जो हैं ये दो फंदे में ऐसे निकाल लेंगे और ये जो बीच में हमने पीछे छोड़ा है इसको इधर सिलाई पे ले लेंगे और अब ये फंदे इधर दोनों कर लेंगे। अब ये दो सीधे बुनेंगे। और जो हमने इधर से आगे किया है उसको उल्टा बुनेंगे।
अब ये दो फंदे हमारे, चार फंदे थे केबल के, दो ये बच गए। तो इधर से भी हम एक जो इसके साथ वाला उल्टा फंदा है उसको आगे लेके आएंगे और ये दो फंदे इस सिलाई पे ले जाएंगे और इसको ऐसे आगे कर दिया। अब ये फंदे को हम ऐसे सीधा बुनेंगे, एक उल्टा और एक सीधा, और ये दोनों सीधे फंदे बुन लेंगे। ये दोनों सीधे, बाकी ये हमारे सारे उल्टे फंदे बुन रहे हैं, तो इनको सबको उल्टा बुन लेंगे। तो उल्टा बुन लिए, उल्टी सिलाई पे आ गए। जो उल्टे बुने हैं उनको हम ये सीधा बुन रहे हैं। अब ये उल्टे हैं, जो उल्टे नज़र आ रहे हैं उनको ऐसे उल्टा बुनेंगे। अब ये फंदे सीधे हैं तो सीधे बुनेंगे। अब ये हमें एक फंदा ऐसे नज़र आ रहा है, इसको हम उल्टा बुनेंगे। अब ये दो फंदे सीधे, फिर ये उल्टे फंदे हैं हमारे ये वाली बारह फंदे वाली केबल पे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ये बारह। अब ये दो फंदे सीधे, फिर ये ऐसे फंदा नज़र आ रहा है, इसको उल्टा बुनेंगे। फिर ये पट्टी वाले फंदे हैं, उसको जैसे पट्टी बुन रहे हैं वैसे ही बुनेंगे। नेक्स्ट टाई बुनेंगे। ये फंदा ऐसे उतारेंगे, उल्टा आ रहा है, ये पट्टी के फंदे इनको बुनेंगे। अब ये डिज़ाइन शुरू हो गया। यहाँ से इसको ऐसे फंदे को उतारेंगे और ये दो उल्टे बुनेंगे। ये बारह फंदों वाली केबल है, एक में हमने एक सिलाई में ऐसे करना और एक सिलाई को ऐसे ही बुनना है,
एक में हमने ट्विस्ट नहीं करना।
ये बारह फंदे हम सीधे ही बुनेंगे। अब ये दो फंदे उल्टे, फिर ये एक फंदा हम ऐसे उतार रहे हैं, इसको ऐसे उतारेंगे और ये उल्टे फंदे उल्टे बुनेंगे।
अब ये एक फंदा छोड़ना है, इसको नहीं बुनना। इसको हम ये दो फंदे आगे और ये इसको इधर पीछे ले जाएंगे। अब ये दो फंदे जो हैं इनको इसी सिलाई पे ले जाएंगे। अब ये सीधे बुनेंगे। ये केबल खुल रही है, इसको ऐसे ऐसे यह केबल हमारी खुल रही है और ये बीच में वो एक उल्टा एक सीधा बुनना है, ऐसे बुनते जाएंगे। अब ये जो हमने इधर किया है इसको हमेशा याद रखना है, इसको उल्टा ही बुनेंगे। और ये एक सीधा, फिर ये एक उल्टा, फिर ये दो फंदे हमारे ये नज़र आ रहे हैं केबल वाले। फिर इसके साथ से ये वाला फंदा जो है आगे लेके आएंगे और ये वाले दोनों फंदे इसी सिलाई सिलाई पे कर देंगे। फिर इसको इधर ले जाएंगे। ये फंदा ये हमने उल्टा बुना है, अब ये सीधा बुनेंगे। और ये केबल वाले भी दो फंदे ये भी सीधे बुनेंगे और ये बाकी उल्टे बुनेंगे। ये उल्टे फंदे सारे उल्टे। ये सीधी सिलाई में आगे पट्टी वाले मैंने बुन लिए हैं। अब ये फंदा उतारेंगे और ये दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब हम पहले इधर वाले फंदे चार किए थे, अब ये चार फंदे इधर वाले उतारें।
ये चार फंदों को दूसरी सिलाई पे उतार के इसको आगे कर लेंगे।
एक, दो, तीन, चार। अब ये जो चार इधर उतारे थे इसको इस दूसरी सिलाई पे इधर ले जाएंगे। अब इनको बुन लेंगे। ये ऐसे केबल बनेगी। अब ये चार फंदे बुनेंगे। ये आठ बुन लिए थे, चार बारह हो जाएंगे। दो, तीन, ये चार। ऐसे ही डिजाइन बुनेंगे जैसे बुन रहे हैं। दो उल्टे, ये फंदा उतारेंगे और ये फंदा हम उल्टा नहीं बुनेंगे, इसको ऐसे ही रहने देंगे। ये दो फंदे केबल वाले इनको आगे से इस सिलाई पे ले लेंगे और ये जो हमने उतारा है इसको इधर ले जाएंगे, इसको इधर ले जाएंगे और ये फिर इस सिलाई पे धागा पीछे करेंगे, इधर बुन लेंगे। और ये जो हमने इधर किया था इसको हमने हमेशा उल्टा ही बुनना है। उल्टा, फिर एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर ये उल्टा, फिर ये दो फंदे के साथ वाला इधर वाला फंदा लेंगे और ये दो फंदे पीछे ले जाएंगे, उसको आगे कर देंगे एक फंदे को। इधर से हमने आगे करना है और इधर से भी दो फंदे के आगे करना है। और ये वाला फंदा सीधा बुनेंगे, ये भी दोनों सीधे बुनेंगे, फिर सारे उल्टे बुनेंगे। ऐसे ही हम एक फंदा इधर से आगे लेंगे, एक फंदा इधर से आगे लेंगे और बीच में एक उल्टा एक सीधा ऐसे ही बुनते रहेंगे। और ये फंदे एक सिलाई अब हमने इधर चार फंदे इधर किए थे, तो इसके बाद नेक्स्ट सिलाई हम ये बारह फंदे ऐसे ही सीधे बुनेंगे। एक
बीच में एक सिलाई हमने ट्विस्ट नहीं करना, फिर नेक्स्ट सिलाई में इसे ट्विस्ट करेंगे।
ये सीधी सिलाई में आ गए। अब ये फंदा हम ये पट्टी वाले फंदे बुन लिए हैं, अब ये ऐसे उतारेंगे और ये दो उल्टे, ये दो फंदे उल्टे चल रहे हैं तो उल्टे बुनेंगे। अब ये बारह फंदे की केबल है, अब हम ये चार फंदे बुनेंगे। ये हमने एक इधर एक इधर कर लिया, पहले इधर से ऊपर किया, अब इधर से ऊपर करेंगे। ये हम चोटियों वाले स्टाइल में बना रहे हैं। ये चार फंदे बुन लिए, चार फंदे बैक में कर लेंगे, ये बैक में कर लिए।
अब ये चार फंदे बुनेंगे, एक दो तीन चार।
अब ये जो बैक में किए थे इसको इधर सिलाई पे ले जाएंगे।
अब इनको बुनेंगे,
ये ऐसे बनेगा। एक बार हमने इधर कर लिया, फिर नेक्स्ट सिलाई हम प्लेन प्लेन बनाएंगे, फिर उसके बाद नेक्स्ट सिलाई बुनेंगे। फिर ये एक फंदा हम ऐसे उन्हें उतारेंगे, फिर ये उल्टे फंदे, ये एक फंदा नहीं बुनेंगे उल्टा, उसको रहने देंगे। इसको उल्टे वाले को दो केबल के ये दो धागे जो हैं इसके अंदर ले जाएंगे ऐसे, और फिर ये दो फंदे ऐसे बुनेंगे। फिर ये जो हमने अंदर किया है उसको उल्टा बुनेंगे, उल्टा, फिर ये सीधा, फिर उल्टा, फिर सीधा, फिर एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर एक ही उल्टा। ऐसे ही एक सीधा एक उल्टा बुनते जाएंगे। और अब ये दो एक फंदा इधर से आगे करेंगे, अंदर ले जाएंगे। ये दो फंदे इस सिलाई में करेंगे, इसको हम सीधा बुनेंगे।
ऐसे हमारी केबल बनती जाएगी। हम यहाँ तक ये दो रह जाएंगे यहाँ पे उल्टे वाले, तो यहाँ
यहाँ तक इसको केबल को खोलेंगे और फिर इसको अंदर की तरफ मोड़ देंगे।
अब ये सीधी सिलाई पे आ गए। अब मैंने ये दो, दो फंदे यहाँ उल्टे रह गए थे, वहाँ तक इसको बनाया है। अब इसको अंदर कैसे मोड़ना है, ये हमने यहाँ से केबल खोली है। अब हम इसको बंद करेंगे। ये हम ये वाला फंदा ऐसे उतार
और दो उल्टे बुनेंगे। अब ये बारह फंदे ये हमने इधर पहले कर लिया था, अब ऐसे ही बारह फंदे सीधे ही बुनेंगे। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह
हैं तो इनको उल्टा बुनेंगे। अब ये फंदा ऐसे ही उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। अब हमने इसको अंदर की तरफ मोड़ना है, तो हम ये वाले बाहर से अंदर किए थे फंदे, अब अंदर से बाहर निकालेंगे। ये वाला फंदा पीछे लेके जाएंगे, बाहर निकालेंगे इसको अंदर से ऐसे, और ये दो फंदे इधर ले जाएंगे। अब ये फंदा उल्टा बुनेंगे, जो बाहर निकाला है उसको भी इनके साथ उल्टे फंदे के साथ उल्टा बुनना है। ये दोनों सीधे बुनेंगे। अब ये एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, फिर उल्टा है, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा, एक सीधा। अब ये वाला फंदा हम इसको ये वाले से बाहर निकालेंगे। ये दो फंदे हम इस सिलाई पे उतार लेंगे। ये जो बैक वाला है इसको इधर ले जाएंगे। अब ये दो सीधे, ये जो उतारा था इधर उल्टे सारे फंदे बन रहे हैं तो उल्टे बनते जाएंगे। ऐसे मुड़ रही है अंदर की तरफ, ऐसे बनेगी। अब हम सीधी सिलाई में आगे पट्टी वाले फंदे बुनेंगे। उसके बाद ये हम डिज़ाइन बुनेंगे, ये फंदा उतारेंगे, फिर दो उल्टे, फिर ये हम बारह फंदे
ऐसे ही बुनेंगे।
अब ये दो उल्टे, और ये फंदा उतारेंगे, फिर ये उल्टे फंदे बुनेंगे।
ये वाला फंदा इधर लेके आएंगे, यहाँ से ऐसे, और ये दो फंदे इधर ले जाएंगे, इसको उल्टा बुनेंगे। ये दो फंदे केबल वाले, इसको सीधा बुनेंगे। फिर इस
फिर एक उल्टा, एक सीधा, एक उल्टा,
ऐसे ही बुनते जाएंगे, एक फंदा अंदर, एक फिर ऐसे ऐसे केबल,
ऐसे केबल कैसे ट्विस्ट करनी है ये ऐसे ट्विस्ट करके बताऊंगी मैं आपको।
फ्रंट साइड पे आ गए, ये एंड होने वाला है, ये दो फंदे रह गए हैं बीच में, और ये मैं बताऊंगी आपको इसको
इसे कैसे ट्विस्ट करना है।
जैसे ये किया हुआ है ऐसे करके दिखाऊंगी। अब हम ये फंदे, ये केबल चोटी वाली केबल है और ये ऐसे बन रही है। अब हमने यहाँ दो सीधे बना लिए हैं। अब यहाँ बीच में
इसको ट्विस्ट कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगी।
पहले मैं समझा चुकी हूँ, उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी।
ये चार फंदों को आगे करेंगे और ये आठ फंदे हैं, आठ फंदों को हमने आगे पीछे करना होता है।
चार फंदे हम बुन लेंगे, दो तीन चार फंदे बुन लेंगे। फिर हम ये चार फंदे इस सिलाई पे ले जाएंगे, ऐसे इसके ऊपर चारों फंदे कर लेंगे। अब इनको बुन लेंगे। ये ऐसे केबल बन गई। अब ये चार फंदे जो इधर वाले हैं, ये हमने आठ फंदे बुने हैं, अब चार ये, अब ये चार फंदे बुनेंगे। अब ये दो फंदे उल्टे, ये एक फंदा उतारेंगे। अब ये दोनों, ये एक को इस साइड निकालेंगे, एक को इस साइड बाहर निकालेंगे। ये पीछे से ये वाला फंदा आगे ले जाएंगे और ये दोनों फंदे इस सिलाई पे ले जाएंगे और ऐसे इधर कर उल्टा बुनेंगे और ये फंदे दो सीधे बुनेंगे। अब ये वाला फंदा एक ही रह गया, इसको हम बैक में साइड में पीछे ले जाएंगे। ये दो फंदे उतारेंगे और ये वाला फंदा इस सिलाई पे ले जाएंगे और फिर इसको ये दोनों फंदों को इधर ले जाएंगे। ऐसे दोनों फंदों को इधर कर लिया। अब ये दो फंदे सीधे, ये ऐसे बंद हो गई।
ये नेक्स्ट फंदे जो हैं सारे उल्टे हैं, तो इधर बुन रहे हैं वैसा बुनेंगे। उल्टी सिलाई में जैसे हम बुन रहे हैं, जैसे मैंने आपको पहले बताया है, सीधे के ऊपर सीधा, उल्टे के ऊपर उल्टा बुनेंगे। अब ये चार फंदे जो हैं उल्टे हैं, अब ये सीधे बुन रहे हैं, सीधे बुनेंगे।
और ये उल्टा नज़र आ रहा है, इसको उल्टा बुनेंगे। ये बाकी ये सीधे नज़र आ रहे हैं, इसको सीधा बुनेंगे। ये उल्टे फंदे जो हैं सारे उल्टे बुनेंगे। ये जो सीधा नज़र आ रहा है उसको सीधा बुनेंगे।
ये हमने ऐसे ही उठाया हुआ है, ये वाला फंदा है, इसको उल्टा बुन लेंगे। बाकी ये फंदे हम पट्टी वाले जैसे पट्टी बना रहे हैं वैसे बुनते जाएंगे। ये मैंने पट्टी के फंदे साइड आ गए। अब ये फंदा ऐसे उतारेंगे और ये उल्टे दो फंदे बुनेंगे।
अब ये बारह फंदे जो हैं,
पिछली सिलाई में हमने आगे पीछे किया था, अब ये वाली सिलाई ऐसे ही सीधे फंदे बारह फंदे ऐसे ही उतारेंगे। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये बारह। अब दो फंदे उल्टे हैं, उल्टे बुनेंगे। अब ये फंदा ऐसे उतारेंगे, बाकी ये फंदे जैसे बुन रहे हैं वैसे बुनेंगे। उल्टे बुन रहे हैं हम तो उल्टे ही बुनेंगे। अब ये चार फंदे केबल है, दो को हम ये दो फंदे को पीछे से आगे ले जाएंगे और ये आगे वाले जो हैं इनको पीछे कर देंगे से। अब ये चारों फंदे हम सीधे बुन लेंगे। ये ऐसे आएगा।
अब ये सिलाई जैसे बुन रहे हैं वैसे बुन के कंप्लीट करेंगे।
उल्टी सिलाई जैसे बुन रहे हैं वैसे बुनेंगे।
अब सीधी सिलाई में आगे हम ये वाला फंदा उतारेंगे और ये दो उल्टे बुनेंगे। आगे बस वैसे ही है जैसे ये इसमें हम अब इधर से बीच में ले लेंगे दोनों साइड से, ऐसे ही बनाते जाएंगे जैसे मैंने आपको बताया है। अब
अब यहाँ के फंदे ट्विस्ट करेंगे। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी।
एक बार फिर बता रही हूँ मैं आपको।
अब ये चार फंदे बुन लेंगे और इधर से ये ट्विस्ट करेंगे।
इसको हम दूसरी सिलाई में लेके बैक में कर देंगे और ये चार बुन लेंगे।
जैसे मैंने बताया है आप ऐसे ही बनाएंगे तो ये डिज़ाइन बनता जाएगा।
अब ये वाले जो फंदे हैं बैक वाले, इसको हम इस सिलाई में ले जाएंगे।
ये हमने इस सिलाई पे कर लिए। अब इनको बुनेंगे।
ये ऐसे केबल आ गई। अब ये दो फंदे उल्टे और ये एक फंदा ले ऐसे निकाल लेंगे। बाकी हम ये फंदे उल्टे बुन रहे हैं, उल्टे बुनेंगे। ये हम एक फंदा नहीं बुनेंगे लास्ट वाला। इसको हम ये दो फंदे जो हैं इसको अब हमने अंदर करना है। जैसे ये अंदर किया है ऐसे अंदर करना है। ये दो इधर करेंगे और इसको अंदर करेंगे। फिर ये हमारा उल्टा सीधे वाला शुरू हो जाएगा। ये दो फंदे तो केबल वाले हैं, ये सीधे बुनेंगे और ये फंदा उल्टा बुनेंगे। अब ये वाला फंदा आगे ले जाएंगे ऐसे। अब ये, ये केबल खुल रही है, एक उल्टा एक सीधा, ये दोनों सीधे बुनेंगे।
अब उल्टे बुनेंगे। ऐसे ही रिपीट करते जाएंगे और डिज़ाइन बनता जाएगा। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है, आप इसे किसी में भी बना सकते हैं। चलिए बनाइए और शेयर ज़रूर कीजिए। Bye bye.